An astronomical telescope in a normal adjustment. The straight back line of length L is drawn inside the part of objective lens. The eyepiece lens form the real image of, of this line. The length of image I, the magnification of the telescope. तो इसकी मैग्निफिकेशन जो निकालना है M, आपको पता है F O upon F E होता है, लेकिन इसमें से कुछ भी नहीं दिया है। इस क्वेश्चन को समझना पड़ेगा। मतलब इधर हमारा ऑब्जेक्टिव लेंस होता है, इधर हमारा आई पीस लेंस होता है। इसने बोला है कि यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ कर लिया है, इतने का एल का, समझे। इसको एफ ओ जो आएगा बोलेंगे इसे एफ ई है, आई पीस का है, तो इसका इमेज यहाँ कहीं बनेगा, उसको आई बोल रहा है। मेरी बात समझे कि नहीं? तो आपको पता है कि ये इमेज जो बनाएगा नॉर्मल एडजस्टमेंट के लिए, तो नॉर्मल एडजस्टमेंट के लिए अगर बनाएगा तो ये यहाँ पर बनेगा, इसके बीच का गैप कितना होता है, ये एफ ओ होता है और ये एफ ई होता है, ये total distance F O plus F E होता है नॉर्मल एडजस्टमेंट के लिए, पता है। मेरी बात समझे कि नहीं? इसकी वजह से यहाँ पर इमेज बनता है, फिर इसकी वजह से बनता है। मेरी बात समझे कि नहीं? तो ये सीधे अगर यहाँ पर कोई लाइन है, अगर इसके बारे में सॉल्व करना है तो ये ऑब्जेक्ट का काम करेगा, इसका इमेज यहाँ बन रहा है, तो ये सिंपल एक सिंगल लेंस की तरह ट्रीट करके सॉल्व करेंगे। यहाँ से लेंस से कितनी दूरी पे ये लाइन है, इतनी उसे यू बोलेंगे, माइनस का F O plus F U use करेंगे हम लोग। मेरी बात समझे? नॉर्मल मैग्निफिकेशन लेंस का क्या आप लोग पढ़े हो, F divided by F plus U. वैसे आपने मैंने क्या लिखवाया हूँ, वी अपॉन यू, लेकिन ये भी लिखवाया हूं, आप ये यूज करना सीखिए तभी आपका फायदा होने वाला है, है ना। ये इस लेंस के लिए यूज कर रहे हैं तो यहाँ ई लगाएंगे, यहाँ ई लगाएंगे, यहाँ ई लगाएंगे, यहाँ भी ई लगा लो। आई अपॉन ओ होता है हमारा, तो H I upon H O लिख ले रहा हूं मैं फिलहाल के लिए। तो ये हो जाएगा F E divided by F E plus U E की वैल्यू रख दो जी माइनस के साथ, तो ये हो जाएगा हमारा माइनस, यहाँ रखो माइनस ब्रैकेट में F O plus F E equal to H I upon H O. ये अगर इसे सिंप्लीफाई करेंगे हम लोग तो क्या हो जाएगा, F E divided by F E minus F O और माइनस का एफ ई आएगा, समझे कि नहीं। और आई मतलब आई लिया है इसकी और इसको एल लिया है, समझ रहे हो। यहां से जो है ये टर्म कैंसिल आउट हो जा रहा, तो ये वैल्यू आ रही है F E divided by minus का एफ ओ, और ये भी साइन कन्वेंशन के साथ रखो, ऊपर वाला इस लाइन के ऊपर पॉजिटिव, इस लाइन के नीचे नेगेटिव, तो ये भी माइनस में आएगा दोनों। ये हो जाएगा minus I upon L, L होगा माइनस से माइनस कट गया, ये रिलेशन आया। लेकिन हमको चाहिए F O upon F E चाहिए, तो इससे क्या करो, उल्टा करो, F O divided by F E करो, तो ये भी उल्टा हो जाएगा, तो एल डिवाइडेड बाई आई हो जाएगा, समझे। तो यानी इसकी वैल्यू क्या आ रही है, एल डिवाइडेड बाई आई आ रही है, यानी इसका ऑप्शन बी वाला भी।